Good morning friends, Prakhar GS के इस weekly current affairs video session में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग 2 octuber से 8 octuber के बीच के समसामयिक घटनाओं पर आधारित एमसीक्यूज के बारे में चर्चा करेंगे। आशा है कि ये सभी एमसीक्यू आगामी होने वाले परीक्षाओं के लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला प्रश्न है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार निम्न में से कौन सा शहर एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है? तो इसका आंसर होगा इंदौर। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार इंदौर एक बार फिर से भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। यह लगातार छठी बार भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार 2016 से प्रारंभ किया गया था। यह विश्व का सबसे बड़ा शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार इंदौर पहले स्थान पर है, सूरत दूसरे स्थान पर, जबकि नवी मुंबई तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार 100 से अधिक स्थानीय शहरी निकायों वाले राज्यों की श्रेणी में निम्न में से किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश। 100 से अधिक स्थानीय शहरी निकायों वाले राज्यों की श्रेणी में मध्य प्रदेश को सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। इस स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार मध्य प्रदेश को पहला स्थान, छत्तीसगढ़ को दूसरा स्थान तथा महाराष्ट्र को तीसरा स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार बड़े राज्यों की श्रेणी में निम्न में से किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा तेलंगाना। बड़े राज्यों की श्रेणी में तेलंगाना को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि हरियाणा को दूसरा स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार छोटे राज्यों छोटे राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों की श्रेणी में निम्न में से कौन सा राज्य या केंद्रशासित प्रदेश प्रथम स्थान पर है? तो इसका सही आंसर होगा तो इसका सही आंसर होगा अंडमान निकोबार। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार छोटे राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों की श्रेणी में अंडमान निकोबार को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। दूसरा स्थान मिला है दमन एवं दीव तथा दादर नागर हवेली को, तथा तीसरा स्थान मिला है सिक्किम को। सिक्किम को तीसरा स्थान, दमन एवं दीव तथा नाग, दादर नागर हवेली को दूसरा दूसरा स्थान और अंडमान निकोबार को पहला स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्त मंत्रालय ने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को स्टॉक एक्सचेंजों में सूचीबद्ध करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के स्टॉक एक्सचेंजों में सूचीबद्ध होने तथा धन जुटाने के लिए निम्न में से कौन सा शर्त जरूरी है? अर्थात जिस ग्रामीण बैंक का नेटवर्थ पिछले तीन वर्षों में 300 करोड़ रुपया हो, वह स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो सकता है। जिस ग्रामीण बैंक का पिछले तीन वर्षों में 9 प्रतिशत की पूंजी पर्याप्तता रही हो, वह भी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में सूचीबद्ध हो सकता है तथा जिस ग्रामीण बैंक का पिछले पाँच वर्षों में न्यूनतम तीन वर्षों में कम से कम पंद्रह करोड़ रुपये का परिचालन लाभ दर्ज किया हो, वो भी स्टॉक एक्सचेंजों में सूचीबद्ध हो सकता है। यहाँ यह जानना जरूरी है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना हुई थी 2 octuber 1975 को। ग्रामीण बैंकों की स्थापना ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे किसानों, खेतिहर मजदूरों और कारीगरों को ऋण एवं अन्य सुविधाएं प्रदान करने के उद्देश्य से 2 octuber 1975 को ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी। वर्तमान में आरआरबी में, यानी कि वर्तमान में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में केंद्र सरकार की हिस्सेदारी 50 प्रतिशत, इसके प्रायोजक बैंकों की हिस्सेदारी 35 प्रतिशत तथा राज्य सरकार की हिस्सेदारी 15 प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने octuber 2022 से सभी क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की जगह विशेष टोकन का उपयोग अनिवार्य कर दिया है? तो इसका सही आंसर होगा भारतीय रिजर्व बैंक। आरबीआई ने octuber 2022 से सभी क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की जगह विशेष टोकन का उपयोग अनिवार्य कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा स्पर्श मोबाइल ऐप निम्न में से किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा डी, अर्थात सशस्त्र बलों के पेंशन भोगियों से तथा रक्षा असैन्य कर्मियों के पेंशन संबंधी प्रक्रियाओं के संपूर्ण समाधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा युवा 2.0 युवा 2.0 कार्यक्रम निम्न में से किस मंत्रालय से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा शिक्षा मंत्रालय से। युवा 2.0 कार्यक्रम शिक्षा मंत्रालय से संबंधित है। वैसे उभरते युवा लेखक जिनकी उम्र 30 वर्ष से कम है, ऐसे लेखकों को प्रशिक्षित करने के लिए यह मार्गदर्शक कार्यक्रम है युवा 2.0। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण यानी कि एनजीटी, एनजीटी ने अगले छह माह के अंदर सूखा पाइका नदी, सूखा पाइका नदी के पुनरुद्धार का निर्देश दिया है। यह नदी किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर होगा उड़ीसा। सूखा पाइका नदी उड़ीसा में स्थित है। यह उड़ीसा में महानदी, महानदी की सहायक नदी है। एनजीटी की स्थापना 2010 में हुई थी। इसका अभी एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष हैं आदर्श कुमार गोयल।
आदर्श कुमार गोयल एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किस देश की सेना ने तख्ता पलट कर दिया है? तो इसका सही आंसर होगा बुर्किना फासो। अफ्रीकी देश बुर्किना फासो में हाल ही में सेना ने तख्ता पलट कर दिया है। बुर्किना फासो अफ्रीका का एक भू आबद्ध देश, माने इस देश की सीमा किसी भी देश की सीमा जो स्थलीय भाग से चारों तरफ से घिरी हुई होती है वैसे देश को भू आबद्ध देश कहते हैं। तो बुर्किना फासो अफ्रीका का एक भू आबद्ध देश है जहां हाल ही में सेना ने तख्ता पलट कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किन राज्यों में अफस्पा को छह माह के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा असम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। इन ये चार राज्य, भारत के ये चार राज्य असम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में अफस्पा को छह माह के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। अफस्पा कानून के तहत सशस्त्र बलों को अशांत क्षेत्र में कानून व्यवस्था बहाल करने के लिए विशेष शक्तियां मिल जाती हैं। इन चार राज्यों के अलावे अफस्पा कानून जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलुप्त होमिनिन के जीनोम और मानव विकास पर शोध के लिए 2022 के चिकित्सा विज्ञान का नोबेल पुरस्कार स्वांते पाबो को देने की घोषणा हुई है। स्वांते पाबो का संबंध निम्न में से किस देश से है? तो इसका सही आंसर होगा स्वीडन। विलुप्त होमोनिन, विलुप्त होमोनिन मतलब कि विलुप्त मानव प्रजाति, विलुप्त मानव प्रजाति के जीनोम और मानव विकास पर शोध के लिए 2022 का चिकित्सा शास्त्र का नोबेल पुरस्कार स्वीडन के नागरिक स्वांते पाबो को देने की घोषणा की गई है। स्वांते पाबो के इस शोध के परिणाम स्वरूप पैलियोजीनोमिक्स नामक एक नए वैज्ञानिक अध्ययन क्षेत्र का उदय हुआ है। इन्होंने जो यह शोध किया है उसके अनुसार पैलियोजीनोमिक्स नामक एक नए शोध क्षेत्र का क्षेत्र का उदय हुआ है। इसमें प्राचीन या विलुप्त जीवों के जीन का अध्ययन और विश्लेषण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि अंकटाड, अंकटाड की एक प्रमुख वार्षिक रिपोर्ट व्यापार और विकास रिपोर्ट 2022 के अनुसार वर्ष 2022 में वैश्विक वैश्विक अर्थव्यवस्था में निम्न में से कितने प्रतिशत वृद्धि का अनुमान लगाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा सी, यानी कि 2.6 प्रतिशत। अंकटाड के व्यापार और विकास रिपोर्ट 2022 के अनुसार वर्ष 2022 में वैश्विक अर्थव्यवस्था में 2.6 प्रतिशत के वृद्धि का अनुमान लगाया गया है।
इसके अनुसार 2022 में इसके अनुसार 2022 में भारत के भारत के वृद्धि का अनुमान 5.7 प्रतिशत है तथा यह 2023 में ही भारत के वृद्धि का अनुमान 4.7 प्रतिशत लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार द्वारा कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के उपयोग पर शुरू की गई मिशन का नाम निम्न में से क्या है? तो इसका सही आंसर होगा मिशन समर्थ। सरकार द्वारा कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के उपयोग पर शुरू की गई मिशन का नाम मिशन समर्थ रखा गया है। कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के उपयोग से उच्च दक्षता तथा पूंजी लागत कम होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड ने हाल ही में फ्रैकिंग फ्रैकिंग से प्रतिबंध हटा लिया है। हाल ही में समाचार पत्रों में रहा यह यह शब्द फ्रैकिंग किससे संबंधित है? तो इसका सही इसका सही आंसर होगा सेल चट्टान से गैस और तेल निकालने की तकनीक से। माने सेल चट्टान से गैस और तेल निकालने की तकनीक को फ्रैकिंग कहा जाता है। इस तकनीक से पृथ्वी के अंदर स्थित चट्टानों में ड्रिल कर एक विशेष प्रक्रिया से फ्रैक्चर कर दिया जाता है, माने उसको तोड़ दिया जाता है, जिससे और उसके बाद इससे पाइप के माध्यम से गैस और तेल निकाला जाता है, जिसे फ्रैकिंग कहा जाता है। हाल ही में इंग्लैंड ने फ्रैकिंग से प्रतिबंध हटा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में भारतीय वायुसेना ने विदेशी रूप से विकसित लड़ाकू हेलीकॉप्टर एल सी एच प्रचंड अपने बेड़े में शामिल किया है। भारत लड़ाकू हेलीकॉप्टर बनाने वाला विश्व का कौन सा देश बन गया है? तो इसका सही आंसर होगा सातवां देश। इस प्रकार का लड़ाकू हेलीकॉप्टर बनाने वाला भारत विश्व का सातवां देश बन गया है। इस हेलीकॉप्टर को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एच ए एल ने बनाया है। यह दुनिया का एकमात्र ऐसा हेलीकॉप्टर है जो 5000 मीटर, 5000 की मी-, 5000 मीटर की ऊंचाई पर लैंडिंग कर सकता है और उड़ान भी भर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम, वस्त्र और कौशल विकास पर अस्थायी समिति ने मानव निर्मित फाइबर का विकास रिपोर्ट जारी किया है। विश्व में मानव निर्मित फाइबर का सबसे बड़ा विनिर्माता निम्न में से कौन सा देश है? तो इसका सही आंसर होगा चीन। विश्व में मानव निर्मित फाइबर का सबसे बड़ा विनिर्माता चीन है तथा भारत का दूसरा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश बन गया है? तो इसका सही आंसर होगा बी, यानी कि भारत। उपभोक्ता मा, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय भारत सरकार के अनुसार वर्ष 2021-22 में, वर्ष 2021-22 में भारत विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश बन गया है। भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा चीनी का निर्यातक देश भी बन गया है। विश्व में चीनी के तीन सबसे बड़े उत्पादक देश हैं, पहला भारत, दूसरा ब्राजील और तीसरा है थाईलैंड। इसी प्रकार भारत में चीनी के तीन सबसे बड़े उत्पादक राज्य हैं उत्तर प्रदेश, दूसरा है महाराष्ट्र और तीसरा है कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वांटम मैकेनिक्स। क्वांटम मैकेनिक्स में शोध के लिए वर्ष 2022 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार निम्न में से किसे देने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त में से सभी, अर्थात 2022 में तीन लोगों को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। पहला नाम है एलन एल एलन एस्पेक्ट, दूसरा नाम है जॉन एफ क्लाजर और तीसरा नाम है एंटोन जिलिंगर। इन तीन लोगों को 2022 में यानी कि इस वर्ष भौतिकी का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। इन्हें क्वांटम कणों के एंटेंगलिंग व्यवहार पर शोध के लिए यह पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। क्वांटम एंटेंगलमेंट एक ऐसी घटना है जो बताती है कि कैसे दो उप परमाणुक कण अरबों प्रकाश वर्ष दूर होने के बावजूद एक दूसरे से जुड़े हो सकते हैं तथा एक दूसरे से इतना दूर होने के बावजूद एक दूसरे को प्रभावित भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य के उच्च न्यायालय ने निम्न में से किस राज्य के उच्च न्यायालय ने ट्रिपल टेस्ट मापदंड में विफल होने के आधार पर वहां के नगरपालिका चुनाव में अन्य पिछड़ा वर्ग माने कि ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस को दिए जा रहे आरक्षण को अवैध घोषित कर दिया है? तो इसका सही आंसर होगा बिहार। पटना उच्च न्यायालय ने ट्रिपल टेस्ट मापदंड के आधार पर बिहार में होने वाले नगरपालिका चुनाव में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को दिए जा रहे आरक्षण को हाल ही में अवैध घोषित कर दिया गया है। यह ट्रिपल टेस्ट मापदंड भारत के उच्चतम न्यायालय ने निर्धारित किया था, जो के के कृष्णमूर्ति के कृष्णमूर्ति वर्सेस भारत संघ मामले में भारत के उच्चतम न्यायालय ने ट्रिपल टेस्ट मापदंड स्थापित किया था। इस ट्रिपल टेप इस ट्रिपल टेस्ट मापदंड के अनुसार तीन प्रकार की शर्तें निर्धारित की गई हैं। पहला शर्त है, प्रत्येक स्थानीय निकाय में ओबीसी के पिछड़ेपन पर डेटा एकत्र करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक आयोग की स्थापना करना था। दूसरा शर्त है दूसरा शर्त है कि इस आयोग के सिफारिश के अनुसार स्थानीय निकाय में आरक्षण अनुपात निर्धारित करना था तथा तीसरा शर्त था कि एससी, एसटी तथा ओबीसी के पक्ष में समग्र आरक्षित सीटों के कुल 50% से अधिक नहीं होना चाहिए।
इस आधार पर बिहार सरकार ने बिना ट्रिपल टेस्ट के मापदंड को अपनाए हुए ओबीसी को आरक्षण दे दिया था। इसी आधार पर एक रिट एक रिट दायर किया गया था पटना उच्च न्यायालय में, जिसके आधार पर पटना उच्च न्यायालय ने इस आरक्षण को अवैध घोषित कर दिया गया, अवैध घोषित कर दिया है। जिसके बाद से अब बिहार में जो हाल ही में नगरपालिका का चुनाव होने वाला था उस पर अस्थायी रूप से रोक लग गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइबर सक्षम अपराध नेटवर्क के खिलाफ निम्न में से किसने ऑपरेशन चक्र प्रारंभ किया है? तो इसका सही आंसर होगा बी, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने साइबर सक्षम अपराध नेटवर्क के खिलाफ हाल ही में ऑपरेशन चक्र शुरू किया गया है, शुरू किया है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो मतलब कि सीबीआई ने। सीबीआई ने हाल ही में बाल लैंगिक शोषण सामग्री के ऑनलाइन प्रसारण और उसे साझा करने के विरुद्ध एक ऑपरेशन मेघ चक्र भी शुरू किया था, मेघ चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के वर्ष 2022 के नानसेन शरणार्थी से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया है? नानसेन शरणार्थी पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के वर्ष 2022 नानसेन शरणार्थी पुरस्कार से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा एंजेला मार्केल। एंजेला मार्केल को यह पुरस्कार सीरियाई संकट के समय शरणार्थियों की सुरक्षा से हेतु किए गए उनके कार्य के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में हाल ही में छियासठ बच्चों की मौत के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में निर्मित कफ सिरप के खिलाफ चेतावनी जारी किया है? तो इसका सही आंसर होगा गाम्बिया। हाल ही में गाम्बिया में कफ सिरप पीने के बाद से छियासठ बच्चों की मौत हो गई थी, जिसके बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में निर्मित कफ सिरप के खिलाफ चेतावनी जारी किया है। गाम्बिया अटलांटिक महासागर के तट पर स्थित एक अफ्रीकी देश। गाम्बिया की राजधानी है बांजुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे वर्ष 2022 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर होगा एनी एर्नॉक्स। एनी एर्नॉक्स को वर्ष 2022 के साहित्य का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। एनी एर्नॉक्स फ्रांसीसी लेखक हैं। साहित्य का नोबेल पुरस्कार स्वीडिश अकादमी स्टॉकहोम द्वारा दिया जाता है। वर्ष 1913 में भारत के रविंद्रनाथ टैगोर रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला था। रविंद्रनाथ टैगोर तब भारत के पहले तथा विश्व के पहले ऐसे गैर गैर यूरोपीय व्यक्ति बने थे जिन्हें साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे वर्ष 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त में से सभी। उपरोक्त में से सभी मतलब कि बेलारूस की मानवाधिकार अधिवक्ता एलएस एलएस बियालियात्स्की एलएस बियालियात्स्की रूसी मानवाधिकार संगठन मेमोरियल तथा यूक्रेन का मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, इन तीनों को इन तीनों को संयुक्त रूप से वर्ष 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। नोबेल शांति पुरस्कार नॉर्वे की संसद द्वारा चुनी गई एक समिति द्वारा प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित कोंडा रेड्डी, हाल ही में चं, हाल ही में चर्चित कोंडा रेड्डी जनजाति का संबंध निम्न में से किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। कोंडा रेड्डी जनजाति आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की एक प्रति, एक प्रमुख जनजाति है। यह जनजाति अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए बांस के अंकुरों का प्रयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयोग ने निम्न में से किसे नेशनल आइकन बनाया है? तो इसका सही आंसर होगा पंकज त्रिपाठी। बिहार के प्रमुख अभिनेता पंकज त्रिपाठी को भारत के चुनाव आयोग ने नेशनल आइकन बनाया है। ये पंकज त्रिपाठी युवा मतदाताओं के बीच चुनाव के लिए जागरूकता पैदा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने निम्न में से किस देश के साथ व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका सही आंसर होगा न्यूजीलैंड। भारतीय नौसेना ने न्यूजीलैंड की नौसेना के साथ एक व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा और सहकार भारती मिशन द्वारा विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला निम्न में से किस राज्य में आयोजित किया गया? तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा में। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा और सहकार भारती मिशन द्वारा द्वारा विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला हरियाणा में आयोजित किया गया। यह गंगा बेसिन में किसानों के बीच प्राकृतिक रूप से खेती को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नई उन्नत पर्यवेक्षण निगरानी प्रणाली दक्ष, एक नई उन्नत पर्यवेक्षण निगरानी प्रणाली दक्ष किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो इसका सही आंसर होगा भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा दक्ष नामक एक उन्नत पर्यवेक्षण निगरानी प्रणाली लॉन्च की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए किस राज्य ने एंटी डस्ट अभियान शुरू किया है? तो इसका सही आंसर होगा दिल्ली। दिल्ली ने हाल ही में वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए एक एंटी डस्ट अभियान प्रारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्थान ने सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी पर एक कंसेप्ट नोट जारी किया है? तो इसका सही आंसर होगा भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी पर एक कंसेप्ट नोट जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हाल ही में साइबर हमले की चपेट में आई टेलीकॉम कंपनी ऑप्टस किस देश से संबंधित है? तो इसका सही इसका सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस शहर में महिला उद्यमियों के लिए स्टार्टअप प्लेटफॉर्म हर स्टार्ट लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा ए, यानी कि अहमदाबाद में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अहमदाबाद में महिला उद्यमियों के लिए स्टार्टअप प्लेटफॉर्म हर स्टार्ट लॉन्च किया है। हर स्टार्ट का निर्माण गुजरात विश्वविद्यालय द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एक सरकारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020 में किस राज्य में लड़के और लड़कियों के बीच शिशु मृत्यु दर में सबसे अधिक अंतर रिकॉर्ड किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा सी, छत्तीसगढ़। हाल ही में जारी एक सरकारी आंकड़े के अनुसार 2020 में छत्तीसगढ़ में लड़के और लड़कियों के बीच लड़के और लड़कियों के बीच शिशु मृत्यु दर में सबसे अधिक अंतर रिकॉर्ड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूजीसी के दिशा निर्देश के अनुसार यूजीसी के दिशा निर्देश के अनुसार उच्च शिक्षण संस्थानों में विदेशी छात्रों के लिए सीटों की कितनी प्रतिशत सीमा तय की गई है? तो इसका सही आंसर होगा पच्चीस प्रतिशत। धन्यवाद।